3G की शुरुआत करी थी। And the list goes on like Tata Chemicals, Tata Defence, Tata Global Beverages, Titan Industries, Tata Motors, luxury car manufacturing companies like Jaguar and Land Rover, Tata Power, Tata Salt, Tata Sky, Tata Starbucks, Tata Steel, Tata Tele Services, Tata Cliq, Taj Hotels and Resorts, Tanishq, Lakme जो कि भारत की पहली कॉस्मेटिक company था जिसे जवाहरलाल नेहरू के कहने पर TATA ने शुरुआत किया था, Vistara Airlines, Croma Stores, West Side Retail Stores and Voltas India का एसी। TATA के अपने एजुकेशनल एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट्स भी हैं, जिनमें से कुछ है Tata Institute of Fundamental Research, Indian Institute of Science, National Centre for Performing Arts and Tata Memorial Hospital. Tata group ने विदेशी और ब्रिटिश कंपनियों को खरीदना अपनी आदत बना लिया है। 2000 में TATA ने British tea company Tetley tea को 407 मिलियन डॉलर्स में खरीदा था। 2007 में TATA steel ने ब्रिटेन के कोरस ग्रुप को 13.1 बिलियन डॉलर्स में खरीदा था और 2008 में TATA ने jaguar एंड लैंड रोवर को खरीदा था, जिसकी कहानी बड़ी ही इंटरेस्टिंग है। बात तब की है जब TATA ग्रुप ने 1998 में TATA इंडिका कार को बाजार में निकाला था। TATA इंडिका कार को मार्केट में अच्छा रिस्पांस नहीं मिला। तब कुछ करीबी लोगों ने ratan tata को अपने कार बिजनेस में हुए नुकसान की पूर्ति के लिए अपना कार बिजनेस किसी और company को बेचने का सुझाव दिया, क्योंकि कार लॉन्च करने का प्लानिंग खुद ratan tata की थी और उससे नुकसान हुआ था, तो ratan tata ने यह सुझाव ठीक समझा और ratan tata अपनी टीम के साथ अपनी कार company को बेचने का प्रस्ताव ford company के पास लेकर गए। ford company के साथ ratan tata और उनकी टीम की मीटिंग करीब तीन घंटों तक चली। ford company के चेयरमैन बिल ford ने ratan tata के साथ कुछ रूखा व्यवहार किया और बातों ही बातों में यह कह दिया कि जब तुम्हें इस व्यापार के बारे में कुछ जानकारी ही नहीं है तो फिर तुमने इस कार को लॉन्च करने में इतना पैसा क्यों लगाया? हम तुम्हारी company खरीद कर तुम्हारी बहुत बड़ी मदद करने जा रहे हैं। मीटिंग के बाद ratan tata ने तुरंत वापस भारत लौटने का फैसला किया और कुछ ही वर्षों में शुरुआती झटके खाने के बाद ratan tata का कार बिजनेस एक अच्छी खासी लय में आगे बढ़ने लगा और बेहद मुनाफे का व्यवसाय साबित हुआ। वहीं दूसरी तरफ ford मोटर्स बाजार में औंधे मुंह गिर गई और 2008 के अंत तक ford मोटर्स लगभग दिवालिया होने की कगार पर थी। तब ratan tata ने ford company के सामने उनके luxury car brands Jaguar Land Rover को खरीदने का प्रस्ताव रखा और बदले में ford को अच्छा खासा दाम पेश करा, जिसके बाद बिल ford बिल्कुल उसी तरह अपने टीम के साथ बॉम्बे हाउस यानी कि TATA हेडक्वार्टर्स पहुंचे जैसे कभी ratan tata बिल ford से मिलने उनके मुख्यालय गए थे। मीटिंग में यह तय हुआ कि jaguar लैंड रोवर brand 9,300 करोड़ रुपए में TATA समूह के अधीन होगा और वैसा ही हुआ।
इस बार भी बिल ford ने वही बात दोहराई जो उन्होंने मीटिंग में ratan tata से कही थी। बस बात इस बार थोड़ी पॉजिटिव थी। उन्होंने कहा कि आप हमारी company खरीदकर हम पर बहुत बड़ा एहसान कर रहे हैं। यह तो बात हुई TATA ग्रुप के साइज की, पर ऐसा क्या है जो TATA ग्रुप को दूसरी कंपनियों से अलग बनाता है? TATA ग्रुप की TATA कम्युनिकेशंस वर्ल्ड की सबसे बड़ी होलसेल वॉइस कैरियर company है। TATA मोटर्स वर्ल्ड की पांचवी और india की सबसे बड़ी ऑटोमोबाइल company है। TATA steel वर्ल्ड की 10 सबसे बड़ी steel मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज में से एक है। TATA कम्युनिकेशन सर्विसेज वर्ल्ड की 10 सबसे बड़ी आईटी सर्विसेज में से एक है। TATA का ग्लोबल बेवरेज डिवीजन विश्व की दूसरी सबसे बड़ी टी company है। TATA केमिकल विश्व की दूसरी सबसे बड़ी सोडा ऐश बनाने वाली company है, जिससे कि ग्लास बनता है। और jamshed tata ने एक शहर भी बसाया था जिसमें आज 6.3 लाख लोग रहते हैं और उसका नाम था जमशेदपुर, जिसे TATA नगर भी कहा जाता है। इन्हीं और इन्हीं के जैसे कई कारणों से TATA ग्रुप को विश्व के 100 सबसे रेप्यूटेबल कंपनीज की लिस्ट में 11वां नंबर मिला है। अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe.